नमस्कार, TNP News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आरजू दुबे। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे और सीधा खबरों की ओर चलेंगे। भारत आज 26 जनवरी को चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। इस मौके पर कर्तव्य पर कर्तव्य पथ पर परेड निकाली गई। इस परेड में स्वदेशी सैन्य पराक्रम और नारी शक्ति की ताकत नजर आई। आसमान में प्रचंड और Rafale समेत 50 विमानों की उड़ान ने सीमाओं पर परे भारतीय युवा सेना की शक्ति प्रदर्शित की। ये दृश्य हर भारतीयों का सीना गर्व से चौड़ा करने वाला था। 90 मिनट की परेड में 23 झांकियां देखने को मिली, जिसमें राज्यों की और मंत्रालयों विभागों की झांकियां शामिल रही। जहां यूपी की झांकी में अयोध्या की झलक देखने को मिली, तो वहीं गृह मंत्रालय द्वारा नशा मुक्त भारत की झांकी और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल की झांकी में नारी शक्ति को दर्शाया गया। आखिर में भारतीय सेनाओं ने 50 विमानों ने फ्लाइंग पोस्ट किया। गणतंत्र दिवस के मौके पर कर्तव्य पथ पर 23 झांकियां शामिल हुई, जिसमें से 17 झांकियां विभिन्न राज्यों और केंद्रीय शासित प्रदेशों की हैं और 6 विभिन्न सरकारी मंत्रालयों और विभागों की। कर्तव्य पथ पर उत्तराखंड की झांकी में कॉर्बेट नेशनल पार्क दर्शाया गया। गुजरात की झांकी की थीम स्वच्छ हरित ऊर्जा कुशल गुजरात विषय पर रही, जबकि आंध्र प्रदेश की झांकी में मकर संक्रांति के दौरान किसानों के त्योहार पर प्रबल तीर्थम को दर्शाया गया। वहीं उत्तर प्रदेश की झांकी में अयोध्या में मनाए जाने वाले 3 दिवसीय दीपोत्सव को दर्शाया गया। बिहार की राजनीति में इस समय उपेंद्र कुशवाहा और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर काफी कुछ चल रहा है। दोनों की तरफ से सब कुछ ठीक नहीं है। बुधवार को उपेंद्र कुशवाहा ने ट्वीट कर ये तक कह दिया कि ऐसे कैसे चले जाएं अपना हिस्सा छोड़ के। वहीं अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की प्रतिक्रिया सामने आई है। नीतीश कुमार ने कहा है कि अगर वो पार्टी में रहना चाहते हैं तो बहुत अच्छा है और जाना चाहते हैं तो उनकी इच्छा है। नीतीश कुमार इतना कहकर यही नहीं रुके, उन्होंने बिना उपेंद्र कुशवाहा का नाम लिए कहा कि कोई मीडिया में बात करता है और कोई ट्वीट कर कर बात करता है। नीतीश ने कहा कि पार्टी के अंदर जो बात करता है वो आपस में बात करता है, हम उनके ट्वीट पर कोई प्रतिक्रिया नहीं देंगे।
हम लोग तो जो कुछ भी है सबको कितना मदद कर रहे हैं। जितने लोगों को मान्यता मिल गई है और पहले जितना मिला हुआ था बाद में हम लोगों ने बहुतों को दिया है और कितनी सहायता दे रहे हैं और उसी तरह से सहायता दे रहे हैं जो अन्य स्कूलों को मिलता है। लेकिन अब कोई कोर्ट में गया और कोर्ट के द्वारा कुछ बात हुई है तो सब चीज़ को लोग देखेंगे, वो तो एक अलग विषय है। उसमें हम लोग का उन्हीं से पूछिए कि आप तीन बार के बाद फिर लौट करके पार्टी में आए, सब आपको इज्जत दिया, सब कुछ किया है, क्या है नहीं करना वो बात न करेंगे जी। भला मीडिया के सामने और कहीं कोई माने इसको माने ट्वीट करके कोई बात करता, ये सब नहीं किया जाता।
कोई भी पार्टी नहीं, नहीं देखिए, पार्टी के अंदर जो बात होता है लोग आपस में ना बात करते हैं जी। कहीं ट्वीट करके कोई बात करता है, समझते हैं? आज तक कहीं सुने हैं? कोई भी पार्टी में जो रहते हैं वो ट्वीट करके कुछ बोलते हैं? आप समझ लीजिए, सब सब नहीं होता है।
अब जाने का मन बना लिए हैं लग रहा है।
ये सब तो क्या मन है वो जाने। आए वो हम लोग स्वागत किए, रहे बहुत अच्छा, नहीं रहे कहीं और जाए अपनी इच्छा। इन सब चीजों पर हमारा कोई प्रतिक्रिया नहीं, लेकिन हम इतना जरूर कहेंगे कि इन सब विषयों पर चर्चा नहीं होनी चाहिए।
समाजवादी पार्टी एमएलसी स्वामी प्रसाद मौर्य अपने बयानों को लेकर बीते कुछ दिनों से चर्चाओं में हैं। अब उनका ताजा बयान सपा संस्थापक मुलायम सिंह यादव को लेकर सामने आया है। दरअसल एक आधिकारिक बयान में नेताजी को पद्म विभूषण देने का ऐलान किया गया, जिसके बाद सपा नेता ने चौंकाने वाला बयान दिया है। स्वामी प्रसाद मौर्य ने नेताजी को पद्म विभूषण दिए जाने पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि मुलायम सिंह को पद्म विभूषण देकर उनका अपमान किया गया है। मुलायम सिंह भारत रत्न के योग्य थे, उनके द्वारा किए गए कार्य महान हैं। पठान मूवी का जुनून लोगों के सर चढ़कर बोल रहा है। जितना मूवी का बायकॉट हुआ, मूवी बॉक्स ऑफिस पर उतना ही धमाल मचा रही है। हर जगह सिर्फ पठान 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 की ही गूंज है। पठान के आने वाला जश्न कई लोगों ने थिएटर्स में डांस करके मनाया तो वहीं पटाखे फोड़कर। पठान की धमाकेदार एंट्री से सिनेमा घरों में रौनक लौट आई है। बता दें कि फिल्म को पहला दिन ऑडियंस से पॉजिटिव रिस्पांस मिला है। सोशल मीडिया पर फिल्म के सीन्स, वीडियोस और तस्वीरें वायरल हो रही हैं। फिल्म में एक्शन सीन्स, शाहरुख खान की एंट्री, सलमान खान के कैमियो को खूब पसंद किया जा रहा है। फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को आप देखने के लिए देखते रहिए TNP NEWS.